लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि जब भी किसी चार्ज पार्टिकल को हम मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो उसके साथ क्या क्या सिचुएशन क्रिएट होती है। ये क्यों आया? क्योंकि हमने मैग्नेटिक फील्ड के डिस्कवरी के बारे में थोड़ा सीखा था लास्ट वीडियो में कि मैग्नेटिक फील्ड कैसे आया था, और हमें पता चला कि अगर कोई चार्ज पार्टिकल मोशन में है तो उसी सिचुएशन में ये मैग्नेटिक फील्ड आता है। क्यों आता है इसको हम लास्ट में एक बार कंक्लूड करेंगे, तो उस टाइम हम देखेंगे, हम कंपैरिजन करेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में। अभी लेकिन हम इसके प्रॉपर्टीज़ देख रहे हैं। तो ये देखा गया था कि जिस तरह से अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड में या आप एक चार्ज पार्टिकल को जब आप रखते हैं किसी दूसरे चार्ज पार्टिकल के कांटेक्ट में तो एक फोर्स अप्लाई होता है, और वैसे ही अगर आप मैग्नेटिक फील्ड में एक चार्ज पार्टिकल को रखते हैं तो उसके साथ भी कुछ इफेक्ट होता है, और जो फोर्स है वो ये फोर्स होता है एफ, जिसे हम LORENTZ force बोलते हैं। लेकिन यहाँ पर याद रखना इस क्यू को रेस्ट नहीं होना चाहिए। अगर ये चार्ज पार्टिकल रेस्ट में है और आपने इसको मैग्नेटिक फील्ड में रखे रखा तो कोई इम्पैक्ट नहीं आएगा, कुछ भी इफेक्ट नहीं होगा। ये एक कॉन्सेप्ट है। क्यों? क्योंकि चार्ज पार्टिकल अगर रेस्ट में है तो वहाँ पर करंट नहीं है, जीरो हो जाएगा अगर चार्ज पार्टिकल रेस्ट में है। अगर चार्ज पार्टिकल रेस्ट में है तो करंट जीरो होगा तो मैग्नेटिक इफेक्ट नहीं रहेगा, तो इस LORENTZ force का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। तो चार्ज पार्टिकल को हमेशा मोशन में होना चाहिए। अब ये फोर्स जो है ये एज it is simple नहीं है जैसा कि कूलम फोर्स है, ये तो डायरेक्ट पता चल रहा है। तो अगर ये सिंपल नहीं है तो इसका इम्पैक्ट देखने की कोशिश कर रहे थे, तो उसमें हमने देखा कि हम किस किस तरीके से इसको समझ सकते हैं। तो हमने देखा कि चार्ज जो कूलम फोर्स के कंपैरिजन में जो मैग्नेटिक फोर्स है LORENTZ force, ये किसी भी चार्ज पार्टिकल को डिस्प्लेस नहीं कर सकता, एक पोजीशन से यहाँ से ए पॉइंट से बी पॉइंट तक नहीं ला सकता। और अगर फिलहाल के लिए इस फॉर्मूले से हमें पता चला, जब हमने माना कि दोनों नब्बे डिग्री पे हैं, तो हमने देखा कि अगर नब्बे पे इस सिचुएशन में, ठीक, तो अगर ये नब्बे पे नहीं है वो भी हमने देखने की कोशिश की। तो हमने क्या किया, अलग अलग केसेस बना लिए कि ये जो V और B है, क्योंकि यहाँ दिख रहा है V और B का एंगल भी इम्पोर्टेंट है LORENTZ force में, लेकिन कूलम फोर्स में ऐसा कोई सिचुएशन नहीं है। ये simple one over four pi epsilon naught Q Q over R, मतलब दोनों के बीच का डिस्टेंस और चार्ज का मैग्नीट्यूड डायरेक्ट हो रहा है। लेकिन यहाँ पर जो फोर्स है वो एंगल पर भी डिपेंड कर रहा है। एंगल किस किस के बीच का, V और B के बीच का। तो हमने कुछ केसेस ले लिए कि जब अगर V और B के बीच का एंगल जीरो है तो एफ एल जीरो हो जाएगा, अगर नब्बे डिग्री है तो उस सिचुएशन में सर्कुलर मोशन हो जाएगा, और उस सर्कुलर मोशन को थोड़ा सा हमने समझा कि उसका टाइम पीरियड कितना हो जाएगा और उसकी फ्रिक्वेंसी क्या होगी, ये आपको याद रख सकते हैं। ये साइक्लोन मोशन में आपके काम आएगा, mathematical part of cyclone motion यहीं पर कवर हो जाता है, ठीक। तो अब नेक्स्ट है कि अगर एंगल जीरो भी नहीं है और पाई बाई टू भी नहीं है, सपोज मैंने मान लिया कि पैंतालीस डिग्री है, तो इसका मतलब कुछ ऐसे समझने की कोशिश करते हैं कि ये आपका बी था इस डायरेक्शन में जो वाई एक्सिस की तरफ सपोज है। अब मेरा जो v है, चार्ज पार्टिकल का मोशन है, वो मैं x में नहीं ले रहा हूं, ये आपका x axis है, लेकिन चार्ज पार्टिकल जो है वो मैग्नेटिक फील्ड के साथ सपोज पैंतालीस डिग्री का एंगल बना रहा है v, या कोई भी आर्बिट्री एंगल, लेकिन यहाँ मैंने एग्जांपल के लिए पैंतालीस ले लिया। तो तीन केस बने, पहला जीरो है तो हमने सॉल्व किया, नाइन्टी है तो इतनी बड़ी स्टोरी बन रही है, ये सब कुछ होगा, और अगर पैंतालीस डिग्री है तो तब क्या बनने वाला है। तो पैंतालीस डिग्री के लिए देखो, ये v का जो इस डायरेक्शन में इफेक्ट है b के डायरेक्शन में, इसको मैं लिख सकता हूं v cos of forty five degree y axis के रिस्पेक्ट में या b के रिस्पेक्ट में, और x axis के रिस्पेक्ट में बन जाएगा v of sine forty five degree. तो इसका मतलब मैंने इस v को दो कंपोनेंट्स में बांट दिया, ब्रेक कर दिया, एक v की डायरेक्शन में, एक दूसरा अदर नाइन्टी डिग्री की डायरेक्शन में। तो यहाँ पर दो चीज हुआ, तो पहला जो है v sin theta क्या करेगा, v sin theta देखो v sin forty five या v sin forty five और लिख लेता हूँ, sin theta इसलिए कर रहा हूँ आपको बाद में किसी और एंगल पे भी ये काम आ जाएगा। V sin forty five degree क्या करेगा, ये v sin forty five degree इस b के साथ नाइन्टी डिग्री का एंगल बना रहा है, तो ये एज it is ऐसे ही काम करेगा जैसे ये केस टू था, केस टू की तरह, लेकिन वहां पर v होता था एंगल, यहाँ पर v sin theta है, तो v sin theta वही काम करेगा जैसा जो कि आपका केस टू वाला, इसका मतलब it will rotate the charge particle. V sin theta का काम होगा चार्ज पार्टिकल को रोटेट करना, और v cos theta दूसरा जो कंपोनेंट है v cos of theta arbitrary के लिए, और यहाँ पर हमने इसको पैंतालीस मान रखा है, v cos forty five degree. V cos forty five क्या करेगा, इस डायरेक्शन में है v cos forty five और v sin forty five इस डायरेक्शन में। V cos forty five इस चार्ज पार्टिकल को मूव कराएगा, try to move particle in y direction, charge particle लिख देता हूं। तो v cos forty five degree क्या करेगा, इसको चार्ज मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में मूव कराने की कोशिश करेगा। तो आपको जो रिजल्टेंट मिलेगा, the resultant motion will be रिजल्टेंट मोशन कुछ ऐसा हो जाएगा। यह आपका मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बी था, जो भी अपवर्ड, we sine theta इसको रोटेट कराएगा और we cos theta displace कराएगा। तो we sine theta इसको रोटेट कराएगा और we cos theta इसको डिस्प्लेस कराएगा। तो ये एक ही सेम में रहेंगे, थोड़ा सा नीचे ऊपर हो रहा है, ये लाइन सेम ही रहेगी सबके लिए। थोड़ा सा इसको मैं ऐसे बना लूँ, ये ज़्यादा बेटर आएगा और ये कंटिन्यू चलते जाएगा। तो ये जो मोशन है इसको हम बोलते हैं हेलिक्स मोशन, हेलिक्स मोशन। और इस हेलिक्स मोशन में क्या क्या है, एक तो ये आपको रेडियस निकालना है, जिसको आपको मैंने बताया था कैसे निकाल सकते हैं लास्ट टाइम, लास्ट वाले वीडियो में आप देख सकते हैं। और और दूसरा जो ये है, इनके जो लूप्स हैं इसको हम बोलते हैं पिच, इसको हम बोलते हैं पिच। तो आपको रेडियस निकालना भी आना चाहिए, पिच निकालना भी आना चाहिए। रेडियस कैसे निकालेंगे, Q V B equals to होता है M V square over R. लेकिन यहाँ पर Q तो ठीक है, V जो है केवल परपेंडिकुलर वाला इफेक्ट है, लाइक परपेंडिकुलर वाला कौन सा है, this is equals to M V perpendicular by square by R. V perpendicular यहाँ पर कौन सा था, that is V sine of theta लिखो, और we sine of, अभी के लिए हमारा जो एग्जाम्पल था पैंतालीस परपेंडिकुलर, ये इसके लिए काम करेगा। तो यहाँ से हम आर निकाल सकते हैं, आर हमारा हो जाएगा सिंपल, we से भी कैंसिल, are हो जाएगा M V perpendicular over Q B, R निकल जाएगा। जो पिच है वो इसका डिस्टेंस मींस एक सर्कुलर मोशन और दूसरे के बीच में हेलिक्स में जो है वो जो पिच हो जाएगा, इसको मैं P से रिप्रेजेंट करता हूं, कई बार इस मोशन में पिच भी आपको आ सकता है। पिच हो जाएगा कितनी वेलोसिटी से मूव कर रहा है, मींस पिच क्या है, ये डिस्टेंस यहां से यहां तक, तो ये डिस्टेंस कितनी है, velocity into time, that is velocity इसकी कौन सी, ये वाला मोशन किसकी वजह से मिल रहा है, पैरेलल की वजह से, यानी कि कॉस ऑफ थीटा की वजह से, v parallel into delta t. Distance equals to क्या होता है, वेलोसिटी इंटू टाइम। और v parallel कितना है, P equals to v cos of theta और इंटू डेल्टा टी, और v cos of theta को हम लिख सकते हैं v cos of, हमारे एग्जाम्पल में v cos forty five into delta t। ये आपका पिच है, हेलिक्स मोशन का पिच कितना है। लेकिन डेल्टा टी कहाँ से निकालेंगे, डेल्टा टी इक्वल्स टू हो जाएगा two pi r divided by velocity v, और delta t equals to two pi r distance cover कर रहा है, आर आप वहां से सब फॉर्मूले से निकालेंगे, लेकिन v यहाँ पर v perpendicular नहीं होगा, सॉरी v parallel नहीं होगा, v perpendicular होगा। क्यों? क्योंकि जो ये सर्कुलर मोशन है यही तो है डेल्टा टी, टाइम पीरियड क्या है, जितना ये रोटेट कर रहा है। तो ये जो टाइम पीरियड है, इस टाइम पीरियड में ये क्या कर रहा है, two pi r circumference and जो आपका वेलोसिटी है इसके करस्पॉन्डेंस वो परपेंडिकुलर वाली वेलोसिटी है। तो आपका जो पिच आ गया P equals to V V parallel, ये वाला फॉर्मूला, और डेल्टा टी इक्वल्स टू हो जाएगा two pi r over v perpendicular, that's it. This this is your formula for pitch P। और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं इसके according, this is v cos of theta into two pi r divided by v of sine of theta, ये आपका P। और हम क्योंकि पचानवे हमने पैंतालीस डिग्री माना हुआ है, तो ये v cos of forty five into two pi r divided by v sine of forty five degree. तो ये हेलिकल मोशन या हेलिक्स मोशन कहलाता है। मैग्नेटिक फील्ड अगर वेलोसिटी के साथ जो है चार्ज पार्टिकल के वेलोसिटी के साथ अदर देन जीरो और नाइन्टी डिग्री एंगल बनाते तो आप हर साइन की वैल्यू आप यहाँ से रख सकते हैं, जो भी वैल्यू है। मैंने कन्वेंशनली पैंतालीस मान लिया, तो आप इसको इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। तो हमें क्या पता चला, जिस तरह से इलेक्ट्रिक फील्ड में चार्ज पार्टिकल में जो फोर्स लगता है वो सिंपल बहुत ईजी होता है कि वो सिंपल आपका one over four pi epsilon naught पहले चार्ज का मैग्नीट्यूड एंड दूसरे चार्ज का magnitude divided by r square होता है। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ जो LORENTZ force है ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। वो कॉम्प्लिकेटेड क्या बना रहा है इसको, चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के बीच डायरेक्शन जो है इसको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड बनाती है। तो उसको समझने के लिए हमने टेक्निक अपनाया कि सपोज हमने पहले माना कि ये फोर्स मैक्सिमम हो सकता है नाइन्टी डिग्री पे, तो उस टाइम मुझे पता चला कि जो वर्क डन जो है मैग्नेटिक फोर्स का वो जीरो हो रहा है, लेकिन और एंगल भी तो हो सकते हैं, तो हमने तीन एंगल कंसिडर कर लिए। तब क्या हो सकता है, case one, case two and case three.
तो this is the motion of charge particle in magnetic field only. अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि अगर दोनों में रखा हो, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में, तब हम उसको देखेंगे। खैर फिलहाल के लिए ये काफ़ी है, नेक्स्ट हम देखते हैं। Thank you.